नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल the success में। तो दोस्तों आज है फोर्टीन जनवरी, मकर संक्रांति की आप सबको घनी घनी शुभकामनाएं, लोहड़ी की भी शुभकामनाएं और शायद पोंगल भी इसी के आसपास होता है तो उसके भी शुभकामनाएं सब लोगों को। और हमारे लिए एक नए दिन की शुरुआत आज चौदह जनवरी के शुभ अवसर पर हम शुरू कर रहे हैं हमारी इलेवेंथ क्लास की भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत। थोड़ी लंबी किताब है और बहुत महत्वपूर्ण है। जो आप सविंद्र सिंह पढ़ते हो कि मैडम ट्वेल्थ में जो भौतिक भूगोल के सविंद्र सिंह पढ़ ले क्या, यूँ मानो कि उसी सविंद्र सिंह के शॉर्ट नोट्स हैं इलेवेंथ क्लास के ज्योग्राफी, मतलब भौतिक भूगोल के मोस्टली सारे टॉपिक शॉर्ट में दिए हुए हैं इलेवेंथ क्लास में, है ना। आप देख सकते हो भूगोल एक विषय के रूप में, पृथ्वी की उत्पत्ति विकास, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, महाद्वीप महासागरों का वितरण, फिर आ जाएंगे हमारी चट्टानों वाला खनिज और शैल, भूआकृतिक प्रक्रियाएं और भूआकृतियाँ और उनका विकास, फिर जलवायु आ जाएगी, फिर जल आ जाएगा और फिर पृथ्वी पर जीवन। इस तरह से हमारी पूरी भौतिक भूगोल इसमें समेटे हुए हैं। तो पहला चैप्टर है भौतिक भूगोल एक विषय के रूप में। तो ये तो वो परिभाषाओं टाइप चैप्टर होगा कि भौतिक भूगोल कैसे एक विषय है, क्या परिभाषाएं हैं, तो इतना इम्पोर्टेंट नहीं होता है, मतलब थ्योरी के रूप में इम्पोर्टेंट हो सकता है, अपने हमारी एग्जाम की दृष्टि से थोड़ा सा कम इम्पोर्टेंट होता है, लेकिन ऑब्वियसली हम किताब का कोई लेसन नहीं छोड़ सकते। हाँ, नेट के एग्ज़ाम में ज़रूर ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि भौतिक भूगोल की ये परिभाषा किसके द्वारा दी गई, नीचे चार वैज्ञानिकों के नाम देते हैं, तो इस तरह के क्वेश्चन कई बार एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। तो वही हम अध्ययन करेंगे आज। थोड़ा जल्दी जल्दी कर लेते हैं ताकि हमारा ये वाला लेसन जल्दी हो जाए, क्योंकि आगे के तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आपने माध्यमिक स्तर पर भूगोल का अध्ययन सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के एक घटक के रूप में किया है। आप विश्व और इसके विभिन्न भागों के भौगोलिक तथ्यों से परिचित हैं। जब आप भूगोल का अध्ययन एक स्वतंत्र विषय के रूप में करेंगे तथा पृथ्वी के भौतिक वातावरण, मानवीय क्रियाओं और उनके अंतर प्रक्रियात्मक संबंध के विषय की जानकारी प्राप्त आप कर सकेंगे। यहाँ पर आप एक प्रासंगिक प्रश्न पूछ सकते हैं कि हमें भूगोल को क्यों पढ़ना चाहिए। हम जिस धरातल पर हम रहते हैं वह हमारा जीवन हमारे परिस्थान से अनेक रूपों से प्रभावित होता है। हम निर्वाह के लिए अपने आसपास के संसाधनों पर निर्भर करते हैं। आदिम समाज अपने भरण पोषण के लिए प्राकृतिक निर्वाह संसाधनों जैसे कि पशुओं, खाद्य पौधों, खाद्य और पौधों पर आश्रित था। समय बीतने के साथ साथ हमने तकनीकों का विकास किया तथा प्राकृतिक संसाधनों जैसे कि भूमि, मृदा, जल का उपयोग करते हुए हमारा करते हुए अपना आहार उत्पादन हमने प्रारंभ किया। हमने अपने भोजन की आदतों और वस्त्र को मौसमी दशाओं के अनुरूप समायोजित किया। ध्यातव्य है कि प्राकृतिक संसाधन आधार, तकनीकी विकास, भौतिक वातावरण के साथ अनुकूलन और उसका परिष्करण, सामाजिक संगठन और सांस्कृतिक विकास में विभिन्नता पाई जाती है। ये कह रहा है कि जिस आ, हमें भूगोल क्यों पढ़ने चाहिए, जिस वातावरण पे, जिस धरातल पे हम रहते हैं उस धरातल को हम कई तरह से प्रभावित करते हैं, है ना।
और धरातल भी हमें कई तरह से प्रभावित करता है। वही धरातल आदिम समाज में तो हम डिपेंडेंट ही पूरी तरह से पृथ्वी पे थे। समय बीतने के साथ साथ हमने नई नई टेक्नोलॉजी अपना ली, हमने और ऐसे आविष्कार कर लिए जिससे हम प्रकृति पर निर्भर थोड़े कम हो जाए। मौसमी दशाओं के अनुरूप हमने खुद को क्या कर लिया, समायोजित भी कर लिया। अब हम मतलब कि बहुत सारी टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हैं, लेकिन उसका उपयोग भी हम पर्यावरण से बाहर जाकर नहीं कर सकते। भूगोल के एक छात्र के रूप में आपको धरातल की विभिन्नता वाले सभी सत्यों के विषय में जानने के लिए उत्सुक होना चाहिए। अगर आप ज्योग्राफी के स्टूडेंट हो तो आपको कि भाई ये क्या मतलब धरातल पे पर्वत है तो पर्वत क्यों है, पठार है तो ऐसा क्यों है, यहाँ पे मैदान क्यों है, खड्डा क्यों है, सब आपको पता होना चाहिए। सबकी मतलब कम से कम आप में उत्सुकता होनी चाहिए जानने की। आप विविध प्रकार की भूमि और लोगों से परिचित हैं, फिर भी समय के साथ होने वाले परिवर्तनों को समझने में रुचि रखते होंगे। भूगोल आपको विविधता समझने तथा समय और स्थान के संदर्भ में ऐसे विभिन्नताओं को उत्पन्न करने वाले कारकों की खोज की क्षमता प्रदान करता है। ये कह रहा है कि जो भी आप विभिन्नताएं देखते हो, ऐसी विभिन्नता को समझने और समय के साथ परिवर्तन जो हो रहे हैं पृथ्वी पर उनको समझने की क्षमता हमें जो देता है वही ज्योग्राफी है। इससे आप मानचित्र में परिवर्तित गोलक को समझने तथा धरातल के दृश्य ज्ञान की कुशलता विकसित होती है। ग्लोब को समझने से, ग्लोब को भी आप समझना सीखेंगे जैसे जैसे आप ज्योग्राफी पढ़ेंगे। आधुनिक वैज्ञानिक तकनीक यथा कि भौगोलिक सूचना तंत्र, ज्योग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, संगणक मानचित्र कला, कंप्यूटर कार्टोग्राफी के रूप में प्राप्त ज्ञान और कुशलता आपको राष्ट्र स्तरीय विकास में योगदान करने से लैस कर सक कर करती है। मतलब आगे चल के आप भूगोल के ये रूप भी पढ़ोगे, जीआईएस, कार्टोग्राफी वगैरह, जो आपको बहुत ही कुशल ज्ञान देगी। अब आप अगला प्रश्न पूछना चाहेंगे कि भूगोल क्या है। आप जानते हैं कि हमारा आवास, यह पृथ्वी हमारा आवास है। यह पृथ्वी पर रहने वाले अन्य छोटे बड़े प्राणियों का भी आवास है। पृथ्वी की सतह एक रूप नहीं है, इसके भौतिक स्वरूप में भिन्नता होती है। यहाँ पे पर्वत, पहाड़ियाँ, मैदान, घाटियाँ और पठार, समुद्र, झील, रेगिस्तान, वन और उजाड़ क्षेत्र मिलते हैं, जहाँ सामाजिक और सांस्कृतिक तत्वों में भी भिन्नता पाई जाती है, जो सांस्कृतिक विकास की पूर्ण अवधि में मानव द्वारा सृजित ग्रामों, नगरों, सड़कों, रेलों, पत्तनों, बाजारों और मानवजनित कई तत्वों के रूप में विद्यमान है। उक्त भिन्नता में भौतिक पर्यावरण व सांस्कृतिक लक्षणों के मध्य समझनों समझने का संकेत निहित होता है। भौतिक पर्यावरण एक मंच प्रस्तुत करता है जिस पर मानव अपने समाजों मानव समाजों ने अपने सृजनात्मक क्रियाकलापों का ड्रामा अपने तकनीकी विकास से प्राप्त उपकरणों द्वारा मंजित किया है। अब आप पहले प्रश्न पूछे गए प्रश्न का भूगोल क्या है का उत्तर देने का सक्षम प्रयास कर सकते हैं। अत्यंत सरल शब्दों में कहा जा सकता है कि भूगोल पृथ्वी का वर्णन है। तो ये कह रहा है कि पहला तो हमने कि हमें भूगोल क्यों पढ़ना चाहिए और दूसरा क्यों पढ़ना चाहिए वो तो हमने देख ही लिया कि जिस पृथ्वी पे हम रहते हैं, है ना, उसकी जानकारी हमें होनी चाहिए, क्यों रहते हैं, कैसा मौसम है, पहाड़ क्यों है, पठार क्यों है, ये सब हमें जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा हम भूगोल में आगे चल के जी I S, cartography जैसे उच्च स्तरीय कुशल ज्ञान वाले विषय का भी अध्ययन करते हैं, इसलिए पढ़ना चाहिए। फिर हम भूगोल क्या है, तब ये बता रहा है कि पृथ्वी एक जैसी नहीं है, हर जगह पृथ्वी अलग है, कहीं पर्वत पठार मैदान है, कहीं झील, कहीं समुद्र, कहीं रेगिस्तान है। तथा इनमें भी ये तो हमें प्राकृतिक तत्वों की भिन्नता है, इनमें भी सामाजिक और सांस्कृतिक तत्वों के आधार पर भी भिन्नता पाई जाती है। मानव ने कहीं बड़े बड़े शहर बना दिए तो कहीं सड़कें बना दी, कहीं रेल बना दिए और कहीं पतन बना दिए। तथा जो हमारा पर्यावरण है उसमें भी प्राकृतिक और सांस्कृतिक तत्वों में भिन्नता पाई जाती है और इन्हीं के मध्य जो अंतर संबंध है उसकी जानकारी के लिए हमें भूगोल पढ़ना चाहिए। <clears throat> मानव ने अपने बहुत सारे सृजनात्मक क्रियाकलापों के द्वारा पृथ्वी को कुछ चेंज कर दिया है और हम इन सबको मतलब की जानकारी के लिए, सबके बारे में उत्सुकता से जानने के लिए हमें भूगोल का अध्ययन पढ़ना करना चाहिए। भूगोल पृथ्वी का वर्णन है। क्या है भूगोल? पृथ्वी का वर्णन। सामान्य शब्दों में अगर हम कहें तो जियो और ग्राफी, जियो मतलब पृथ्वी और ग्राफी मतलब वर्णन। तो सामान्य शब्दों में भूगोल पृथ्वी का वर्णन है। सर्वप्रथम भूगोल शब्द का प्रयोग इराटोस्थनीज ने किया था। न जाने कितने बार एग्जामों में पूछा जा सकता है, पूछा गया है दोस्तों, तो अंडरलाइन कर लो कि भूगोल शब्द का सबसे पहले प्रयोग इराटोस्थनीज ने किया था, जो एक ग्रीक विद्वान ही था, तथा यह ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। ज्योग्राफी हमारे जियो और ग्राफोस, जियो मतलब पृथ्वी और ग्राफोस मतलब वर्णन से प्राप्त किया गया है। दोनों को एक साथ रखने पर इसका अर्थ बनता है पृथ्वी का वर्णन। तो ज्योग्राफी शब्द का अर्थ क्या है? पृथ्वी का वर्णन। और यह शब्द सबसे पहले किसने दिया था? यह शब्द सबसे पहले इरेटोस्थनीज ने दिया था। पर पृथ्वी को सर्वदा मानव के आवास के रूप में देखा गया है और इस इस दृष्टि से विद्वान भूगोल को मानव निवास के रूप में पृथ्वी का वर्णन परिभाषित करते हैं। तो इरेटोस्थनीज ने तो बता दिया पृथ्वी का वर्णन, लेकिन हम पृथ्वी को इंसान के, मानव के निवास के रूप में भी तो देखते हैं। इस आधार पर हम पृथ्वी को या भूगोल की परिभाषा को इस आधार पर बोल सकते हैं कि पृथ्वी के निवास के रूप में मानव, सॉरी, मानव के निवास के रूप में पृथ्वी का वर्णन ही क्या है? भूगोल है। आप इस तथ्य से परिचित, आप इस तथ्य से तो परिचित ही हैं कि यथार्थता बहुआयामी होती है और पृथ्वी भी बहुआयामी है, इसलिए अनेक प्राकृतिक विज्ञान जैसे भौमिकी, मृदा विज्ञान, समुद्र विज्ञान, वनस्पति शास्त्र, जीवन विज्ञान, मौसम विज्ञान और अन्य सह विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के अन्य सहयोगी विषय जैसे कि अर्थशास्त्र, इतिहास, समाजशास्त्र, राजनीति विज्ञान, नृजातीय विज्ञान, नृविज्ञान इत्यादि धरातल की वास्तविकता के विभिन्न पक्षों का अध्ययन करते हैं। भूगोल अन्य विज्ञानों से विषय वस्तु और विधि तंत्र से भिन्न है, परंतु साथ ही अन्य विषयों से इसका निकट संबंध भी है। भूगोल सभी प्राकृतिक और सामाजिक विषयों से सूचना आधार प्राप्त करके उनका संश्लेषण करता है।
तो ये कह रहा है कि भूगोल में हम पृथ्वी का वर्णन करते हैं मानव के आवास के रूप में, और ये सारे सब्जेक्ट जो हैं जो भूगोल से जुड़े हुए हैं और इन सबसे भूगोल डायरेक्ट इनडायरेक्ट सूचना प्राप्त करता है और अपने विषय में समाहित करता है। हमें पृथ्वी पर भौतिक और सांस्कृतिक वातावरण में भिन्नता दिखाई पड़ती है और अनेक तत्वों में समानता और कई तत्वों में असमानता भी दिखाई पड़ती है। अतएव भूगोल को क्षेत्र विभिन्नता का अध्ययन मानना तार्किक लगता है कि क्षेत्रों में जो विभिन्नता पाई जाती है उनका अध्ययन करना भी क्या कहलाता है, भूगोल कहलाता है। इस प्रकार भूगोल को उन सभी तथ्यों का अध्ययन करना होता है कि जो क्षेत्रीय संदर्भ में भिन्न भिन्न होते हैं। भूगोलवेत्ता मात्र धरातल के तथ्यों में विभिन्नता का अध्ययन ही नहीं करता, अपितु उन कारकों का भी अध्ययन करते हैं जो इन विभिन्नताओं के कारण होते हैं। सिर्फ यही नहीं देखता कि यहाँ पे यह विभिन्नता दूसरे क्षेत्र से भिन्न क्यों है, बल्कि ये भी देखता है कि इस विभिन्नता का कारण क्या है। उदाहरणार्थ, फसल का स्वरूप एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में भिन्न भिन्न होता है, किंतु यह भिन्नता एक तथ्य के रूप में मिट्टी, जलवायु, बाजार में मांग, किसानों की व्यय क्षमता, तकनीकी निवेश की उपलब्धता आदि की भिन्नता से संबंधित होती है। इस प्रकार भूगोल की दिलचस्पी किन्हीं दो तत्वों में या एक से अधिक तत्व के मध्य कार्यकरण संबंध को ज्ञात करने में है। तो पहले इसने कहा भूगोल पृथ्वी का वर्णन है, फिर दूसरा इसने कहा कि भूगोल मानव के निवास के रूप में पृथ्वी का वर्णन है, फिर तीसरा इसने कहा कि भूगोल क्षेत्रीय विभिन्नता का अध्ययन है। फिर ये कह रहा है कि क्षेत्रीय विभिन्नता का अध्ययन तो है ही, साथ ही भूगोल में यह भी देखा जाता है कि यह क्षेत्रीय विभिन्नता आखिर पाई क्यों जाती है। जैसे अलग अलग प्रदेशों में हम अलग अलग मिट्टी, अलग अलग फसलों को उपज, उप, उपजाते हैं, तो हम भूगोल में ही वो देखते हैं कि अलग अलग फसलें यहाँ पे चावल क्यों, यहाँ पे कपास क्यों, यहाँ पे गन्ना क्यों, क्योंकि वहाँ की मिट्टी, जलवायु, परिस्थिति, वर्षा, बाजार की मांग, इन सब के आधार पर इन क्षेत्रों में क्या पाया जाता है, अंतर पाया जाता है। एक भूगोलवेत्ता तथ्यों की व्याख्या कार्यकरण संबंधों के ढांचे में ही करता है, क्योंकि यह केवल व्याख्या में ही सहायक नहीं होती, अपितु तथ्य के पूर्वानुमान और भविष्य के परिप्रेक्ष्य में देखने की क्षमता भी रखता है। भौतिक और मानवीय दोनों प्रकार के भौगोलिक तथ्य स्थैतिक नहीं है, अपितु गत्यात्मक होते हैं, मतलब दोनों ही तत्व बदलते रहते हैं। वे सतत परिवर्तनशील हैं, अथक और निरंतर सक्रिय मानव के बीच में आबद्ध प्रक्रियाओं के फलस्वरूप कालांतर में परिवर्तित होते रहते हैं। मतलब ये जो तत्व है ये मानव संबंध में और प्रकृति के संबंध में दोनों में ही आपस में बदलते रहते हैं, परिवर्तित होते रहते हैं। आदिम मानव समाज अपने निकटतम पर्यावरण पर सीधे तौर पर निर्भर करता था, अब ऐसा नहीं है। भूगोल इस प्रकार की प्रकृति तथा मानव के समग्र इकाई के रूप में अंतर प्रक्रिया के अध्ययन से संबंधित है। पहले मानव डायरेक्ट प्रकृति पर निर्भर था, लेकिन अब हम ऐसा नहीं करते हैं। इस प्रकार भूगोल जो है प्रकृति और मानव की दोनों की अंतर प्रक्रिया पर भी निर्भर है, अंतर प्रक्रिया का भी अध्ययन करता है। मानव प्रकृति का एक अग्रभूत भाग है तथा वह प्रकृति पर अपनी छाप छोड़ता है। प्रकृति मानव जीवन के विभिन्न पक्षों को प्रभावित करती है। इसकी छाप उसके वस्त्र, आवास, व्यवसाय आदि पर देखी जा सकती है। मानव ने प्रकृति के साथ समझौता, अनुकूलन अथवा अपरिवर्तन के माध्यम से किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि वर्तमान समाज आदिम समाज की अवस्था को पार कर चुका है। उसे तकनीकी की खोज और प्रयोग द्वारा अपने अस्तित्व के सन्निकट परिवेश को या प्राकृतिक वातावरण को अपरिवर्तित करके प्राकृतिक संसाधनों का समुचित उपयोग करते हुए अपने कार्य क्षेत्र में क्षितिज परिवर्तन कर लिया है। ये कह रहा है कि मानव जो है वह प्रकृति का कार्य मतलब एक अंग है, लेकिन मानव जो है प्रकृति पर अपने कार्यों के द्वारा छाप भी छोड़ता है। पहले हम प्रकृति पर डिपेंड थे, लेकिन अब हमने प्रकृति को अपने अनुकूल बदल लिया है, है ना, अपनी सुविधा के अनुसार हमने प्रकृति को चेंज कर लिया है। तकनीकी के क्रमशः विकास के साथ मानव अपने ऊपर भौतिक पर्यावरण के द्वारा कसे हुए बंधन को भी ढीला करने में सक्षम हो गया है। हम पर्यावरण का जो पहले एक तरह से कसा हुआ बंधन था, अब हमने उसको क्या कर दिया, ढीला कर दिया है। तकनीकी ने श्रम की कठोरता को कम कर दिया, श्रम दक्ष क्षमता को बढ़ा दिया, अवकाश का प्रावधान करते हुए मानव को उच्चतर आवश्यकताओं को पूर्ण करने का भी अवसर दिया और उससे उत्पादन के पैमाने और श्रम की गतिशीलता में भी वृद्धि हुई। भौतिक वातावरण तथा मानव के अन्योन्य क्रिया को एक कवि द्वारा संक्षेप में मानव और ईश्वर के बीच निम्न वार्तालाप के माध्यम से व्यक्त किया गया है कि मानव और प्रकृति के मध्य कैसी अन्योन्य क्रिया रहती है। आपने मिट्टी का सृजन किया, मैंने कप का निर्माण किया। भगवान को हम कह रहे हैं आपने मिट्टी बना दी तो मैंने अपने दिमाग के द्वारा उससे कप बना दिया। आपने रात्रि का सृजन किया तो मैंने दीपक बना दिया, अंधेरा बनाया तो मैंने रोशनी कर दी। आपने बंजर भूमि, पहाड़ी भूभाग, मरुस्थलों का सृजन किया तो मैंने फूलों की क्यारी और बाग बगीचे लगा दिए। मतलब हम बंजर भूमि में भी आजकल खेती कर सकते हैं। इस तरह से मानव ने टेक्नोलॉजी के द्वारा कई तरह के विकास कर लिए। प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग करते हुए मानव अपने सृजनात्मक योगदान का दावा करता है। तकनीकी की सहायता से मानव आवश्यकता की प्रावस्था से स्वतंत्रता की ओर अग्रसर हुआ है। उसने सर्वत्र अपनी छाप छोड़ी है तथा प्रकृति के सहयोग से नई प्रकार की संभावनाओं का सृजन किया है। इस प्रकार हमें मानवीकृत प्रकृति और प्रकृति प्रभावित मानव के दर्शन होते हैं। मतलब प्रकृति जो है वह मानवीकृत हो गई है, मतलब मानव ने कुछ कुछ प्रकृति को अपने अनुसार ढाल लिया है और प्रकृति प्रभावित मानव, और कुछ मामलों में हम आज भी पूर्णतया प्रकृति से प्रभावित हैं, प्रकृति पर डिपेंडेंट है, इसके दर्शन होते हैं। भूगोल इसी अंतर प्रक्रियात्मक संबंध का अध्ययन करता है। मतलब प्रकृति और मानव के बीच में किस प्रकार के संबंध पाए जाते हैं, इसका अध्ययन भी भूगोल करता है, क्योंकि भूगोल की बहुत सारी शाखाएं हैं और हर प्रकार की शाखा में हम अलग-अलग चीज़ों का अध्ययन करते हैं। परिवहन और संचार के साधनों का जाल तथा पदानुक्रमिक केंद्रों के माध्यम से समाकलित और संगठित हो गए हैं। एक सामाजिक विज्ञान के रूप में भूगोल इसी क्षेत्रीय समाकलन एवं संगठन का अध्ययन करता है। एक वैज्ञानिक विषय के रूप में भूगोल को तीन वर्गीकृत प्रश्नों से भूगोल संबंधित है।
पहला है, कुछ प्रश्न धरातल पर पाए जाने वाले प्राकृतिक और सांस्कृतिक विशेषताओं के प्रतिरूप की पहचान से जुड़े हुए हैं, जो क्या प्रश्न के उत्तर देते हैं, मतलब यह क्या है, इस तरह के प्रश्नों का उत्तर देते हैं। कुछ प्रश्न पृथ्वी की भौतिक, सांस्कृतिक और तत्वों के वितरण से संबंधित है, जो कहाँ प्रश्न के संबंध में होते हैं कि यह कहाँ पर मिलता है, कहाँ पर होना चाहिए, ये सब। सब मिलाकर उक्त दोनों प्रश्नों में प्राकृतिक और सांस्कृतिक तत्वों के वितरण और स्थिति को ध्यान में रखा गया है और इन प्रश्नों में कौन से तत्व कहाँ स्थित हैं से संबंधित सूचीबद्ध सूचनाएं हमें प्राप्त होती हैं कि कौन से तत्व कहाँ कहाँ पर स्थित हैं, इस तरह की सूचनाएं हम बटोरते हैं। औपनिवेशिक काल से ही यह उपागम बहुत प्रचलित रहा है और इन दो प्रश्नों में तीसरे प्रश्न के जुड़ जुड़ने से भूगोल एक वैज्ञानिक विषय नहीं बन सका। और यह तीसरा प्रश्न है, यह तृतीय प्रश्न व्याख्या और तत्वों और तथ्यों के मध्य कार्य कारण और संबंध से जुड़ा हुआ है। भूगोल का यह पक्ष क्यों प्रश्न से जुड़ा हुआ है। एक विषय के रूप में भूगोल का क्रोड क्षेत्र से संबंधित भूगोल का क्रोड क्षेत्र से संबंधित होता है, अर्थात स्थानिक विशेषताओं और गुणों का यह विवेचन करता है। यह क्षेत्र और तथ्यों के वितरण, स्थिति और केंद्रीकरण के प्रतिरूप का अध्ययन करता है तथा इन प्रतिरूपों की व्याख्या करते हुए उनका स्पष्टीकरण देता है। यह मानव और उसके भौतिक पर्यावरण के बीच के मध्य गत्यात्मक और अंतर प्रक्रिया से उपजे तथ्यों के बीच में साहचर्य और अंतर संबंध का क्या करता है, विश्लेषण करता है। मतलब कि पृथ्वी और जो भौतिक पर्यावरण के मध्य किस तरह के संबंध हैं, किस तरह की प्रक्रियाएं चल रही है, उनके अंतर संबंधों का विश्लेषण करता है। भूगोल एक समाकलन विषय के रूप में, इंटीग्रेटिंग विषय के रूप में, मतलब एक भूगोल अपने आप में कई विषयों को समाकलित करता है। भूगोल एक संश्लेषित संश्लेषणात्मक विषय है कि जो कि क्षेत्रीय संश्लेषण का प्रयास करता है तथा इतिहासकालिक संश्लेषण का भी प्रयास करता है। इसके उपागम की प्रकृति समग्रात्मक होती है और यह तथ्य इस बात को मानता है कि एक विश्व की विश्व एक परस्पर निर्भर तंत्र है। आज वर्तमान विश्व में एक वैश्विक ग्राम का प्रतिबोधन होता है। परिवहन के बेहतर संसाधनों तथा बढ़ोतरी हुई गम्यता के कारण दूरियां कम हो गई। श्रव्य दृश्य माध्यमों और सूचना तकनीकी ने आंकड़ों को बहुत समृद्ध बना दिया। तकनीकी ने प्राकृतिक और तथ्यों तथा आर्थिक और सामाजिक प्राचल के निरीक्षण और परीक्षण के बेहतर अवसर प्रदान किए हैं। भूगोल का एक संश्लेषणात्मक विषय के रूप में अनेक प्राकृतिक और सामाजिक विज्ञानों से अंतरापृष्ठ संबंध है। प्राकृतिक और सामाजिक सभी विज्ञानों का एक मूल उद्देश्य होता है यथार्थता को ज्ञात करना। क्या होता है इनका मूल उद्देश्य कि वही वास्तविकता क्या है उसको ज्ञात करना। भूगोल यथार्थता से जुड़े तथ्यों के साहचर्य को बोधगम्य बनाता है, मतलब यथार्थता से जुड़े जो भी तथ्य हैं उनकी जानकारी को आसान बनाता है।
चित्र एक पॉइंट एक भूगोल का अन्य विज्ञानों के साथ संबंध दर्शाता है। वस्तुतः विज्ञान से संबंधित सभी विषय भूगोल से जुड़े हुए हैं। विज्ञान से संबंधित जितने भी विषय हैं वो सभी भूगोल से भी जुड़े हुए हैं, क्योंकि उनके कई तत्व क्षेत्रीय संदर्भ में भिन्न भिन्न होते हैं। भूगोल स्थानिक संदर्भ में यथार्थता को समग्रता से समझने में सहायक होता है। अतः भूगोल न केवल एक स्थान से दूसरे स्थान में तथ्यों की भिन्नता पर ध्यान देता है, अपितु उन्हें समग्रता में समाकलित भी करता है। भूगोलवेत्ता को संबंधित क्षेत्रों की व्यापक समझ रखने की आवश्यकता होती है, जिससे वह उन्हें तार्किक रूप से संश्लेषित कर सके और यह संश्लेषण कुछ उदाहरणों की सहायता से सरलतापूर्वक समझा जा सकता है। यथा भूगोल ऐतिहासिक घटनाओं को प्रभावित करता है और स्थानिक दूरी और स्वयं विषय के इतिहास की दिशा को परिवर्तित करने के लिए एक प्रभावशाली कारक है। इतिहास की दिशा को बदलता है भूगोल, है ना। क्षेत्रीय विस्तार लड़ाई के दौरान विशेषकर पिछली शताब्दी में कई देशों के लिए सुरक्षा का साधन बना। क्षेत्रीय विस्तार कि भाई जितना ज़्यादा क्षेत्रीय विस्तार करेंगे, मतलब क्षेत्रों से संबंधित कितनी सारी लड़ाइयाँ होती है और क्षेत्र किससे संबंधित है, भूगोल से संबंधित है। परंपरागत युद्ध में बड़े आकार वाले देशों ने अधिक स्थान छोड़कर समय का लाभ प्राप्त किया। नए विश्व के देशों के चारों तरफ विस्तृत समुद्र द्वारा प्रदत्त रक्षा कवच उन्हें मिट्टी पर युद्ध होने से बचाता रहा। समुद्र एक रक्षा कवच प्रदान किया। यदि हम विश्व की प्रमुख ऐतिहासिक घटनाओं का विवेचन करें तो उनमें से प्रत्येक की भौगोलिक व्याख्या की जा सकती है। जैसे कि भारत में हिमालय एक महान अवरोध के रूप में देश की रक्षा करता है, परंतु उसमें विद्यमान दर्रे एशिया के आक्रमणकर्ताओं और प्रव्रजकों को मार्ग की सुविधा देते रहे हैं। कि हिमालय एक तरफ तो हमारा रक्षा कवच है, लेकिन जो हिमालय में दर्रे हैं, मतलब जो रास्ते हैं, वो आक्रमणकारियों को रास्ते भी दे देते हैं। समुद्र किनारे हम दक्षिणी पूर्वी दक्षिणी पूर्वी एशिया, यूरोप और अफ्रीका के संपर्क को प्रोत्साहित करते हैं। अगर क्योंकि हमारे दक्षिण की तरफ समुद्र है तो हमने इतने सारे देशों से आसानी से संपर्क बनाया। नौ संचालन तकनीकी ने यूरोपीय देशों को भारतीय सहित कई एशियाई और अफ्रीकी राष्ट्रों पर उपनिवेशीकरण में भी सहायता की। दूसरी तरफ हम समुद्र की हानि ये देख सकते हैं कि समुद्र था इसीलिए हम उपनिवेश बने, इसी के सहारे, इसी के रास्ते ब्रिटेन और बहुत सारे देश जो हमें हमारे देश में आए, देश की खोज की, क्योंकि उन्हें समुद्र के माध्यम से ही गम्यता मिली। भौगोलिक तत्वों द्वारा विश्व के विभिन्न भागों में इतिहास की धारा के अपर परिवर्तन के अनेक उदाहरण मिलते हैं। भौगोलिक तत्वों के द्वारा विभिन्न देशों के इतिहास बदले हैं। प्रत्येक भौगोलिक तथ्य समय के साथ परिवर्तित होता रहता है तथा समय के परिप्रेक्ष्य में उसकी व्याख्या की जा सकती है। भू आकृति, जलवायु, वनस्पति, आर्थिक क्रियाएं, व्यवसाय, सांस्कृतिक विकास ने एक निश्चित ऐतिहासिक पथ का अनुसरण किया है। अनेक भौगोलिक तत्व विभिन्न संस्थानों द्वारा एक विषय समय विशेष पर निर्णय लेने की प्रक्रिया का प्रतिफल होते हैं। उदाहरण के लिए अस्थान ब स्थान से 1500 किलोमीटर दूर है, जिसे विकल्प के रूप में यह भी कहा जा सकता है कि अ ब से दो घंटा दूर है या हवाई जहाज की यात्रा करें की जाए तो दो घंटे दूर है अथवा रेल से यात्रा करें तो सत्रह घंटे दूर है। इस कारण समय भौगोलिक अध्ययन के चतुर्थ आयाम के रूप में एक समाकलन भाग माना गया है। कृपया तीन अन्य आयामों का उल्लेख कीजिए और यह चित्र यह बताता है। भूगोल और प्राकृतिक विज्ञानों से भूगोल का किस प्रकार से संबंध है वो हम कल पढ़ेंगे। देखो इसमें थ्योरी है इस पाठ में, अब ये पाठ हमें इसी तरह से पढ़ना पड़ेगा। आगे जो लेसन आएंगे वह हमारे लिए समझने वाले और इम्पोर्टेंट लेसन आएंगे, तो इसको इसी तरह से सलटाना पड़ेगा। अब आपको बोरिंग लग रहा होगा लेकिन फर्स्ट लेसन हमें पढ़ना ही पड़ेगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए thank you so much, bye bye.